My dear students, welcome back to all of you. मैं Gireesh Singh आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इसके ऊपर इस unsolved paper में पेज नंबर 21 से मैं पहले वाले वीडियो में करवा चुका हूँ करवा चुका हूँ। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, story जिसमें दी गई है। तो चलिए जल्दी से story को समझ लेते हैं कैसे एग्जाम में करने को होती है। मैं आपको बता दूं, एग्जाम में आपके पैटर्न में साफ-साफ दिया गया है, you have to given only seven to eight sentences, वो भी फाइव मार्क्स की। सात से आठ सेंटेंस आएंगे पाँच नंबर के। यहाँ पर story बहुत बड़ी दी गई। उन्होंने क्या किया, जिन्होंने अग्रवाल वालों ने जो पेप-, ये जो unsolved paper छापी है, उन्होंने पिछले सेट में से पूरी की पूरी story चिपका दी है। आपको केवल सेवन टू एट सेंटेंसेस मिलेंगे, इसमें कम से कम दस या ग्यारह सेंटेंस होंगे। तो यहाँ पर तो हम पूरी story बनाएंगे, बस आपको तो सिर्फ ट्रांसलेशन सीखना है। story ये वाली तो नहीं आएगी, और या ये आ भी सकती है, हो सकता है बीच से ही वाक्य दे दिए जाएं या शुरू से दे दिए जाएं। हमें तो सिर्फ ये देखना है कि किस तरह से हम सेंटेंस को बनाएंगे, कैसे ट्रांसलेट करते हैं। आपको टेंस आने चाहिए और छोटे मोटे यूज़ आने चाहिए। इसके बाद में ज़रूरी है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस करिए। फिर कितने भी टेंस आते हों, यदि आपने प्रैक्टिस नहीं की तो आप कभी story एग्जाम में नहीं कर पाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। रणजीत, यहाँ रंजीत लिख गया, रणजीत है इसमें। story आप पेज नंबर 22 खोलें, क्वेश्चन सिक्स देखें। रणजीत सिंह को यहाँ टाइपिंग में कहीं कहीं मिस्टेक होगी, उसके लिए क्षमा मांगता हूँ। रणजीत सिंह को पंजाब केसरी कहा जाता है। तो देखिए, कहा जाता है, पढ़ाया जाता है, लिखाया जाता है, बुलाया जाता है, ऐसे सेंटेंस आपकी पैसिव वॉइस के होते हैं। ये सभी सेंटेंस पैसिव वॉइस के होते हैं। तो ये पैसिव वॉइस का है, ये ऑब्जेक्ट के रूप में काम कर रहा है। तो रणजीत सिंह पहले लिखेंगे, कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, इंडेफिनिट का है इसलिए इज, तो सेंटेंस बनेगा रणजीत सिंह इज कॉल्ड, क्या कहा जाता है, ऑब्जेक्ट लिखेंगे पंजाब केसरी। इसी तरीके का एक सेंटेंस मुझे पैसिव वॉइस में ही जो होगा आप बनाकर दिखाएंगे, तुम्हें अंग्रेजी पढ़ाई जाती है, तुम्हें अंग्रेजी पढ़ाई जाती है। इसको कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएं। वे हमारे देश के प्रसिद्ध योद्धा थे। ही वाज, वाज वर्ब का प्रयोग है, ही वाज फेमस, कौन थे, वॉरियर, कहाँ के, हमारे देश के, ऑफ our country. उन्हें युद्ध में बड़ा आनंद आता था, तो ही, ही के बाद आनंद आता था तो टुक हो जाएगा, सेकेंड फॉर्म लगेगी पास्ट इंडेफिनिट में, ही टुक। अब क्या बड़ा आनंद, ग्रेट, ही टुक ग्रेट, आनंद की प्लेजर होती है, ही गुड, ही टुक ग्रेट प्लेजर, कहाँ, इन वार, वार में लेते थे, ठीक है। आगे वीर, वीर, वे वीर पुरुषों का सम्मान कर, यहाँ सम्मान लिख गया, सॉरी मैंने पहले ही कहा कि टाइपिंग में कहीं पे मिस्टेक हुई है, शाम रात में मैंने टाइपिंग की तो ध्यान नहीं दे पाया। सम्मान, कल मैच भी मैं देख रहा था, उसी बीच में टाइप कर रहा था तो ध्यान नहीं दे पाया। सम्मान, वे वीर पुरुषों का सम्मान करते थे, तो वे का मतलब ही, क्योंकि रणजीत सिंह के लिए आया ही, सम्मान करते थे तो रिस्पेक्टेड सेकेंड फॉर्म लग जाएगी। ही रिस्पेक्टेड, वो सम्मान करते थे किसका, वीर पुरुषों का, तो the brave होगा, the brave plural में ही होता है तो the brave.
तथा उन्हें पुरस्कार भी देते थे। एंड आल्सो भी की अंग्रेजी आल्सो देते थे पुरस्कार, सेकेंड फॉर्म अवार्डेड पुरस्कार देते थे, अवार्डेड, और उन्हें की देम। वे ऐसे अच्छे राजा थे, ही वाज, ऐसे की अंग्रेजी होती है सच, ही वाज सच अच्छे राजा, good king, he was such good king that, की की अंग्रेजी ये है दैट, दैट कि उनके सिपाही उनसे प्रेम करते थे, हिज और सिपाही की soldiers loved second form him उनसे, और प्रसन्नतापूर्वक उनकी आज्ञा का पालन करने के लिए तैयार रहते थे, एंड ऑलवेज रेडी तैयार रहते थे, ऑलवेज रेडी टू ओबे आज्ञा का पालन करने के लिए, टू ओबे हिम हैपली प्रसन्नतापूर्वक, हैपली लास्ट में लिख देंगे। वे अपना सब काम नियत समय पर किया करते थे, जिसमें किया करते थे, आया करते थे, पढ़ाया करते थे, ये सभी पास्ट इंडेफिनिट के हैबिचुअल एक्शन होते हैं। यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों वुड प्लस बी वन का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ वुड प्लस बी वन का प्रयोग करेंगे। वे का मतलब है ही, ही के बाद लिखेंगे वुड, फिर करना की डू होती है, ही वुड डू, क्या करते थे अपना सब काम, ऑल हिज वर्क, कब करते थे नियत समय पर, ऑन राइट टाइम या ऑन टाइम। यद्यपि वे स्वयं कट्टर सिख थे, दो ही वाज ट्रू सिख, कट्टर ट्रू सिख, किंतु उन्होंने कभी किसी को सिख होने के लिए बाध्य नहीं किया, बट ही कभी नहीं बाध्य किया, नेवर, और बाध्य नहीं किया ही, but he never forced, forced माने दबाव डालना, फोर्स्ड सेकेंड फॉर्म लगेगी नेवर होने के बाद भी, बट ही नेवर फोर्स्ड किसी को भी, टू एनी वन, फिर सिख होने के लिए, टू बिकम सिख। वे विद्वानों का बहुत सम्मान करते थे, ही सम्मान करते थे, सेकेंड फॉर्म रिस्पेक्टेड, विद्वानों का, तो रिस्पेक्टेड के बाद में लिखेंगे द स्कॉलर्स, बहुत वेरी मच। उन्हें इतिहास और युद्ध से बहुत प्रेम था, ही प्रेम था, रिस्पेक्टेड सेकेंड फॉर्म, हिस्ट्री नहीं, सॉरी रिस्पेक्टेड नहीं, प्रेम था, loved, he loved history and war very much, बहुत अधिक। वे अपने भाग्य के स्वयं निर्माता थे, he was, he was maker, he was own maker of his destiny, स्वयं निर्माता थे, own maker, he was own maker, निर्माता की एक मेकर होती है और अपने भाग्य के, ऑफ हिज डेस्टिनी। क्योंकि मरते समय उनके पिता ने एक जागीर छोड़ी थी, वे योग्य शासक थे और उनके राज्य में उनकी प्रजा सुखी थी। ये कुछ सेंटेंस होमवर्क में मैं आपको दे रहा हूँ।
यदि आप गलत या सही कुछ भी बनाकर भेजिए, इसका सही ट्रांसलेट मैं आपको तुरंत दूंगा। क्योंकि मरते समय उनके पिता ने एक जागीर छोड़ी, वे योग्य शासक थे और उनके राज में उनकी प्रजा सुखी थी। वे यहाँ वे हिंदी में लिख देना, आदर्श शासक, कुशल प्रशासक, उच्च कोटि के देशभक्त थे। बहुत कुछ कठिन नहीं है, तो इतना सिर्फ आप मुझे बनाकर कमेंट बॉक्स में दें। जैसा भी आप बना सकते हैं वैसा बनाएं। उम्मीद करता हूँ यदि आप आ, सही से समझ रहे होंगे तो सही भी बनाएंगे, कुछ छोटी मोटी मिस्टेक हो सकती है। तो सिर्फ इतना मैंने इसलिए छोड़ दिया था कि मुझे भी पता लगे कि हाँ आप इंटरेस्ट ले रहे हैं और आप मुझे स्टोरी नीचे की बनाकर ज़रूर दिखाएंगे, ऐसी मैं आपसे उम्मीद करता हूँ। सिर्फ वीडियो देखकर चले जाएंगे ऐसा बिल्कुल मत करना, ठीक है। स्टोरी नीचे की बिल्कुल बनाना, चाहे पूरी गलत हो जाए, डोंट वरी। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, आगे वही बढ़ता है जो गलतियां करता है। जो गलती के डर से कुछ काम नहीं करेगा वो कभी आगे नहीं बढ़ सकता। जहां है, जहां था, वहीं वो रहेगा हमेशा। इसलिए गलती करिए, कोशिश करिए कि गलती को हम रिपीट ना करें। गलती होने दें लेकिन गलती को रिपीट ना करें, ऐसी आप कोशिश करिए, ठीक है। थैंक्स।